आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ElevenLabs से आप अपनी जो कार्ड की इन्फॉर्मेशन है उसको डिलीट कैसे करेंगे। जब भी आप यहां से कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको या तो डेबिट कार्ड यहां पर इस्तेमाल करना पड़ता है या फिर आप अपने क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हो। लेकिन जब आप सब्सक्रिप्शन जो है उसको कैंसिल करते हो तो आपकी जो डेबिट कार्ड की या फिर क्रेडिट कार्ड की यहाँ पे जो डिटेल्स है, जो इन्फॉर्मेशन है, तो वो यहाँ से डिलीट नहीं होती है। लेकिन उसको डिलीट करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि आपकी पर्सनल और बैंकिंग इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर सेव हो जाती है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप जो है आपके डेबिट कार्ड की या फिर आपने अगर क्रेडिट कार्ड यूज़ किया है तो उसकी यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है उसको डिलीट करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर अपग्रेड प्लान पर जाना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मैनेज सब्सक्रिप्शन पर जाना है। इसके ऊपर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर जो है इस तरह का पूरा पेज ओपन हो जाएगा। और इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है। देखिए मेरा यहाँ पर जो वीज़ा कार्ड है उसकी यहाँ पर डिटेल यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि जो मेरी इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर सेव है और मुझे इसको डिलीट करना पड़ेगा क्योंकि जो मेरी बैंकिंग इन्फॉर्मेशन है मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई भी वेबसाइट के ऊपर जो है ये मेरी सेव हो। ठीक है, तो जब आप प्लान को सब्सक्राइब करते हैं तब ये जो है आप इन्फॉर्मेशन जब आप फिलअप करते हो तभी यहाँ पर ये सेव हो जाता है। प्लान को अगर आप अनसब्सक्राइब करोगे, कैंसिल कर दोगे तो ये वाली जो डिटेल्स है ये यहाँ से निकलेगी नहीं, डिलीट नहीं होगी। तो ये आपको करना पड़ेगा। तो इसको आप कैसे डिलीट करेंगे, ये वेबसाइट से आप कैसे निकालेंगे, इसके बारे में मैं यहाँ पर अभी आपको बताने जा रहा हूँ। इसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सेटिंग का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिलीट का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि जैसे ही आप इसको डिलीट पर क्लिक करेंगे तो ये जो है परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो बैंकिंग इन्फॉर्मेशन है, आपका जो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ से हट चुकी है। तो इससे आप जो है सेफ रहोगे। जब भी आप यहाँ पर कोई भी क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करते हो तो आपका जो इन्फॉर्मेशन है वो तो यहाँ पर सेव हो ही जाता है, लेकिन साथ ही साथ जो पेमेंट का जो ऑप्शन होता है वो ऑटो पे चले जाता है कि मतलब ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से हर महीने वो कटना स्टार्ट हो जाता है। तो उसको भी रोकना ज़रूरी है। अगर आप फ्यूचर में या फिर आगे आने वाले टाइम पे इसको अगर आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो तो आपकी जो डिटेल है यहाँ से हटाना बहुत ही ज़रूरी है। तो I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपका जो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की जो डिटेल होगी वो यहाँ से कैसे हटाए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ElevenLabs से जुड़े अगर आपके कोई और भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मैं आपको मिलता हूँ कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।